भोजपूरी सिनेमा चगत के यंग स्टार अर्विन दकेला उसकलू युवा दिलों की धड़कनों पर राज करते हैं। वो आज से ही नहीं बलकि बच्पन से ही गाईगी करते हैं। और भोजपूरी इंडस्ट्री के सभी कलाकारों के साथ सभी दर्शकों के दुलारे और चह पर दिराम लगा दिया है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्लूर ने शिवानी पांडे के साथ शादी कर ली है। इनका वैबाही कारिकरम 26 जन्वरी को ही हुआ है। इनके शादी के फोटो शोसल मेडिया पर सामने आ चुकी है। तेजी से वायरल भी हो रही है। आपको बता शादी के भोजपूरी के युवा गायक और एक्टर कलू की शादी बनारत से हुई जहां भोजपूरी के कई सितारों ने अपनी उपस्थिती दर्च कर आई। लगाई दिही चोलिया के हुक राजाजी और नाच रिपतर की जैसा गाना देने वाले एक्टर अर्विंद अक केला कलू शादी के बंधन में तो बन गए लेकिन आपको बता दे कि उनकी शादी के पहले इंडस्ट्री में इस बात के कोई सुबगाहट भी नहीं थी ऐसे में कलू को छुपा रुस्तम भी कहा जा रहा है हलाकि शादी हो जाने के बाद हर किसी को इस बात का इंतिजार था कि कलू अब रिशएपसन कब और कहा देंगे तो आपको बता दे कि कलू ने इपनी शादी का रिशापसन 28 जनवरी को बनारस में दिया जहां उनको आशिर्वात देने की लिए भोजपूरी के तमाम कलाकार पहुँछे थे आपको बता दे किकलू के रिशैपसन पार्टी मे बोचपूरी अभिनेत्री अक्षरा सिंग, आमरपाली दुबे, बोचपूरी के जुबली स्टार दिनेश लाल यादा उर्फनी रहुआ, बोचपूरी के देशी स्टार जमर सिंग, राकेश निश्वा और इतेश पांडे भी आये थे। बोचपूरी के ये दो बड़े सितारे अर्विन दकेला उर्फकलू की शादी में आखिर क्यू नहीं आए। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरे नाम है डॉली पांडी, मेरे साथ हैं कैमरमेंड विशाल और आप देख रहे हैं जमाजम भोचपूरी। भोचपूरी के हिट मशीन खिसारी लाल यादव से इंस्टाग्राम पर लाइब में बात करते हैं और उसे बातचीत के दौरान खिसारी लाल यादव अर्विन दकेला उर्फकलू को उनकी शादी के पहले ही इशारो इशारो में बधाई देते हैं। हलाके तब भी किसी को कल्लू की शादी का कोई संदेह नहीं होता है। नेचर विवेक सिंग और उनके राइटर अख्लेस का श्यप कल्लू को आशिरवात देने के लिए उनके रिशेपसन पार्टी में पहुंचे थे। जहां विवेक सिंग ने खिसारी लालियादो को वीडियो कॉल पर अर्विन दकेला और कल्लू से बात कराई और हिट मुशीन खिसारी लालियादो ने भोजपूरी गायक अर्विन दकेला को दमपत्य जीवन के धेर सारी बधाई और शुपकमनाई दी। उसके बाद कल्लू ने कहा कि आप लोग एक बार भोजपूरी के सूपर स्टार खिसारी लालियादों के लिए ताली बजा दीजे वो आ तो नहीं पाएं लेकिन वीडियो कॉल के माद्यम से ये अपना धही सारा प्यार और आशिवाद दे रहे हैं। उसके बाद कल्लू कहते हैं कि एक बार 24 परिवार के और से ब्राम्वन परिवार के और से यादव परिवार के भी नंदन स्वागत में जोरदार ताली बजा दीजे। परिशुप कामनाई देते हैं। इन सब के बीच जो एक बात गौर करने वाली थी वो ये थी कि रितेश पांडे जैसे ही स्टेज पर आ रहे होते हैं वैसे ही कल्लू रितेश पांडे के लिए कहते हैं कि ब्राम्वन आ रहा है कल्लू बार बार खिसारी लाल यादव और रि दूसरे से जब लाइब में बात कर रहे थे तो खिसारी लाल यादो ने भी कहा था कि आप भले ही उम्र में हमसे छोटे हैं लेकिन आप ब्राम्वन ने इसलिए हम आपकी इज़त करते हैं। लेकिन पवन सिंग ने न कल्लू को वीडियो कॉल करके बढ़ाई दी और ना ही शोसल मेडिया पर कोई फोटो शेयर कर शुपकाम नाई दी। कि कल्लू जो पवन सिंग को अपना गुरू मानते आए हैं वो पवन सिंग का फैन हो नाम से गाना भी गा चुके हैं। और वही कल्लू कुछ दिन पहले कह रहे थे कि जब तक उधर इज्जत मिल रहा है रहूँगा लेकिन अगर दिस दिन मुझे लगा कि वहाँ इज्जत नहीं मिल रहा है तो मैं भी बकसर का हूँ, मैं भी आक्शन ले सकता हूँ। और मुझे भी बहुत सुनाने आता है। कि शादी में नहीं आए। आप इस पर क्या राय रखते हैं हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके ज़रूर बताएं। फिलाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं आते ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे जाज़त दीजिए धन्यों